हेलो फ्रेंड्स, मैं हूँ सीमा और आपको स्वागत है मेरे चैनल में। आज मैं लेके आई हूँ सुपर टेस्टी हेल्दी वाला दलिया उपमा का रेसिपी और ये देखने में जैसे खाने में ऐसे ही टेस्टी है और ये बहुत जल्दी बन के तैयार हो जाएगी। सिर्फ़ पाँच मिनट में ही टेस्टी वाला, हेल्दी वाला दलिया उपमा बन के तैयार हो जाएगी। अगर मेरा रेसिपी आप लोगों को अच्छा लगे तो please like, comment and subscribe करना बिल्कुल भी ना भूले। मेरा वीडियो को फुल वॉच करिए, स्किप बिल्कुल भी ना करें। और ये बहुत कम टाइम में बनके तैयार हो जाएगी और कम सामान में बनके तैयार हो जाएगी। ज़्यादा सामान भी नहीं लगेगी और ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। और चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। और उसमें मैंने क्या क्या ऐड किया मैं आगे आपको दिखाऊँगी वीडियो में। तो स्टार्ट करते हैं।
इसके लिए देखिए मैंने क्या क्या सामान लिया, इतना सारा मैंने सामान लिया और एक कप मैंने दलिया लिया और आधा कटोरी मैंने नारियल को ऐसे छोटा छोटा कट करके लिया और गाजर भी लिया एक कटोरी छोटा छोटा पीसेस में कट करके। गाजर का छिलका हटा दिया और उसको धुलाई करके कट करके लिया और काजू लिया कुछ छः से आठ काजू होगा, सात आठ, और कैप्सिकम लिया और हरी मिर्च लिया और ये देखिए घी लिया डेढ़ चम्मच होगा और मूंगफली मैंने रोस्टेड वाला मूंगफली लिया दो चम्मच होगा और जीरा और करी पत्ता ड्राई वाला और ये सरसों मैंने आधा चम्मच लिया, जीरा भी आधा चम्मच होगा। तो इतना सामान लगेगा उपमा बनाने के लिए, दलिया उपमा बनाने के लिए ज़्यादा सामान नहीं लगेगा। पहले दलिया को हम रोस्ट करेंगे। तो मैंने कढ़ाई चढ़ा दिया गैस पे और कढ़ाई मेरा गरम हो गया देखिए, और उसके बाद मैंने दलिया ऐड कर दिया उसमें और मीडियम फ्लेम में ही दो मिनट तक उसको भुनेंगे, इसे सूखा ही भुनेंगे और ज़्यादा उसको रोस्ट नहीं करना है, बस दो मिनट तक ही उसको हम भुनेंगे और हाई फ्लेम नहीं करना है, लो फ्लेम में ही उसको भुनेंगे। बस ये हो गया और उसको हम अभी ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे और गैस में ऑफ़ कर दूँगी। और उसके बाद देखिए मैंने लिया एक प्रेशर कुकर प्रेशर कुकर मैंने चढ़ा दिया गैस पे और कुकर भी मेरा गर्म हो गया। पहले ऐड करेंगे घी और आप ना ऑयल भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन घी ऐड करने से और भी उसका स्वाद बढ़ जाता है उपमा का, तो मैंने इसलिए घी लिया। आप घी का जगह में ऑयल भी ले सकते हैं। जैसे घी गर्म हो जाएगी ऐसे ही करी पत्ता और जीरा और सरसों ऐड करेंगे उसमें। आप ना कच्चा वाला करी पत्ता भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन मेरा पास ड्राई था तो इसलिए मैंने ड्राई लिया। जैसे चटक जाएगी सरसों और जीरा, उसके बाद हम ऐड करेंगे हरी मिर्ची, मैंने ऐड कर दिया देखिए। और हरी मिर्ची के बाद ऐड करेंगे जितना भी कटा हुआ है वेजिटेबल्स, आपका हिसाब से आप वेजिटेबल्स ले सकते हैं, फूल गोभी भी ले सकते हैं और बीन्स ले सकते हैं, ग्रीन मटर भी ले सकते हैं। और ये देखिए मैंने दो ऐड कर दिया तेज पत्ता। और उसके बाद मैंने ऐड किया ये सब्जी मैंने काट के जो रखी थी कैप्सिकम और गाजर, तो मैंने उसको कुछ सेकंड के लिए भुनाई करेंगे। फिर उसके बाद ऐड करेंगे मूंगफली। मूंगफली ये मैंने भुना हुआ मूंगफली लिया था, तो फिर भी मैंने भून दूंगी तो अच्छा लगेगा। और उसके बाद मैंने कोकोनट ऐड किया, ये ना बहुत टेस्ट लगता है कोकोनट ऐड करने से। और उसके बाद काजू ऐड कर दूंगी।
और कुछ सेकंड के लिए इसे भुनाई करेंगे।
और तो मैंने ऐड कर दिया काजू।
और देखिए मैंने भुनाई कर दिया, ज़्यादा उसको रोस्ट नहीं करेंगे। और उसके बाद हम दलिया ऐड करेंगे। दलिया को भी ऐसे भुनेंगे कुछ सेकंड के लिए। आप ना पहले पानी भी ऐड कर सकते, लेकिन मैं थोड़ा घी में दलिया को भूनूंगी और भी स्वाद बढ़ जाएगी, इसलिए मैंने पहले पानी ऐड नहीं किया। तो देखिए मैंने दलिया ऐड कर दिया और उसको मैं भूनूंगी कुछ सेकंड के लिए। और उसके बाद पानी ऐड करेंगे। और जिस कप में मैंने दलिया लिया उसी कप से ही मैं पानी ऐड करूंगी। और एक कप दलिया में डेढ़ कप पानी लगेगा और ज़्यादा पानी ऐड नहीं करेंगे, नहीं तो खिला खिला नहीं बनेगा, चिपक जाएगी, गीला गीला हो जाएगी। और मेजरमेंट ठीक रखने से अच्छा बनेगा दलिया का उपमा, जो पूरा खिला खिला बनेगा और दाना दाना बनेगा। तो मेरा भुनाई हो गया। और देखिए मैंने पानी ऐड किया, ये एक कप मैंने ऐड किया, उसी कप में ही मैंने दलिया लिया था, उसी कप में ही मैं पानी ऐड करूंगी। और ये देखिए आधा कप, बस उतना ही पानी ऐड करेंगे। और फिर उसके बाद ऐड करेंगे स्वाद अनुजाई नमक। मैंने नमक लिया स्वाद अनुजाई, देखिए ऐड कर दिया। और आप ना उसके बाद इसको जैसे बॉयल आएगा ऐसे ही ढक्कन बंद करके उसको छोड़ देंगे। लेकिन मैंने उसमें थोड़ा हल्दी ऐड किया, आधा चम्मच करीब, देखिए मैंने हल्दी ऐड कर दिया। और आप ऐसे भी नमकीन वाला भी बना सकते हैं, लेकिन मैंने एक चम्मच चीनी ऐड किया। और देखिए ये मीठा नहीं होगा ज़्यादा, बस ये पूरा हल्का बैलेंस के लिए। तो मैंने चीनी ऐड कर दिया और पूरा चीनी, हल्दी, नमक ऐड कर दिया, उसको मिला दिया अच्छा से। और उसके बाद देखिए बॉईल आ गया और मैंने ऐसे लीड बंद कर दिया और एक सीटी आने तक उसको छोड़ेंगे। जैसे एक सीटी आएगा ऐसे ही हम गैस का फ्लेम ऑफ कर देंगे तुरंत। तो लो फ्लेम ही हम कुक करेंगे, हाई फ्लेम में नहीं रखना है, नहीं तो जल्दी जल जाएगी। देखिए मेरा एक सीटी आ गया, बस अभी एक सीटी जैसे आया मैं ऐसे ही गैस ऑफ कर दिया और उसको ऐसे ही रहने देंगे। और जैसे ये पूरा गैस रिलीज हो जाएगा, अपने आप प्रेशर रिलीज हो जाएगा। तो ये देखिए मैंने खोल के आपको मैंने दिखाया, ये सामने ही देखिए कितना खिला खिला बना है, एकदम खिला खिला और पूरा इतना टेस्टी बनता है सच में। और ये देखिए मैंने प्लेटिंग कर दिया, आपको मैंने प्लेट में भी निकाल के दिखाया, देखिए कितना खिले खिला और पूरा दानेदार बना हुआ है। और आप ना आपको मतलब और भी थोड़ा गीला चाहिए तो आप और भी पानी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इस टाइप का बना करके खाइए, सच में बहुत टेस्टी है। देखिए मैं आपको पास से दिखाऊंगी कितना देखने में जैसे है, खाने में ऐसे ही स्वादिष्ट है, सच में बहुत टेस्टी था। एक बार इस तरीके से आप लोग बना के और के खाइए और कमेंट करके मुझे बताइए कैसे लगा मेरा रेसिपी। और बच्चा को बहुत पसंद आएगी इस टाइप का बना करके टिफिन में दे दीजिए, बच्चा खुश होके खाएंगे, इतना टेस्टी लगेगा। और, और ये देखिए पास से मैंने दिखा रही हूँ कितना अच्छा बना है। मेरा वीडियो को फुल वॉच कर।